हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं Sports Guruji YouTube channel. K S C T twenty Big Bash दो हज़ार अठारह उन्नीस में मैच नंबर ग्यारह खेला जाने वाला है कल Perth Scorchers versus Adelaide Strikers का। तो कल दो मैचेस हैं, डबल हेडर है बिग बैश में कल, एक मेलबर्न स्टार्स और सिडनी थंडर्स का भी मैच है और ये जो सेकंड मैच होगा करीब करीब चार साढ़े चार बजे शायद ये मैच खेला जाएगा पर्थ स्टेडियम पे, जिसको ऑप्टस स्टेडियम भी बोलते हैं। Perth Scorchers और एडिलेड स्ट्राइकर्स दोनों ने अपना स्क्वाड अनाउंस कर दिया है। एक आध चेंज दोनों तरफ है, कहीं ना कहीं चेंजेस टीम में थोड़े बहुत हो सकते हैं, एक आध ऊपर नीचे प्लेयर्स हो सकते हैं। तो मैं बताऊंगा, एक तो मिचेल मार्श सीधा सीधा टीम के अंदर आ सकते हैं और कैप्टनशिप भी कर सकते हैं अपनी टीम की, क्योंकि इस, इनको टेस्ट मैच से बाहर कर दिया गया है, स्क्वाड से बाहर है। स्क्वाड में तो थे पर जो Playing 11 थी उससे बाहर है, तो ये सीधा सीधा खेलते हुए आपको नजर आ सकते हैं। पर्थ, पर्थ स्टेडियम है, ये जो मैच जो होना है पर्थ स्टेडियम पे होना है। तो यहाँ पर लास्ट ईयर दो मैच, एक मैच हुआ था और इस साल भी एक मैच हुआ है अभी तक। तो लास्ट ईयर क्या हुआ था, एक बार एक बार पर्थ स्टेडियम देख लेता हूँ मैं, एक बार डायमेंशन बताता हूँ। बहुत बड़ा डायमेंशन है इस, इस वाले ग्राउंड का, आ, पूरा तो उसको रखते नहीं है, तो होर्डिंग जो होती है एडवर्टाइजिंग होर्डिंग थोड़ा सा पास ले आते हैं, जैसे कि थोड़े बहुत टी ट्वेंटी में खासतौर से थोड़े बहुत रन बन जाए, इसलिए थोड़ा सा ग्राउंड को छोटा करने की कोशिश जरूर यहाँ पर पर्थ, पर्थ स्टेडियम पर किया जाता है। लास्ट जो हमने मैच देखा था उसमें एडिलेड 88 पे ऑल आउट हो गई थी, उस मैच के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले लास्ट मैच की बात करते हैं, लास्ट ईयर में जो एक मैच हुआ था, तो होबर्ट हरिकन्स ने 210 रन बना दिए थे लास्ट ईयर और Perth Scorchers को 139 पे ही ऑल आउट कर दिया था। तो लास्ट ईयर ये हुआ था। अब जो इस साल हुआ है, अब से कुछ मैचेस पहले जो एडिलेड स्ट्राइकर्स और Perth Scorchers का मैच हुआ था, उसमें एडिलेड स्ट्राइकर्स को Perth Scorchers ने 88 पे ही ऑल आउट कर दिया था 17.2 ओवर्स में, जिसमें जेक विदरल्ड ने 22 रन करे थे, नीचे से आकर के राशिद खान ने 21 रन कर दिए थे, नहीं तो ये सत्तर पे भी सिमट सकती थी टीम। जाय रिचर्डसन ने तीन विकेटें ली थी, एजे टाई ने दो विकेटें ली थी, नेतन कूल्टर ने शायद एक विकेट ली थी, और अगर हम देखें तो जे बैरनडॉफ ने बैरनडॉफ ने बहुत अच्छी बॉलिंग करी थी, तो बैरनडॉफ ने भी दो विकेटें ली थी, उन्होंने भी बहुत ज़बरदस्त शुरुआत में तो उन्होंने झटके दिए थे। तो ये ये थी परफॉर्मेंस अगर हम देखें Perth Scorchers की। फिर Perth स्कॉचर बैटिंग करने आई, नाइन्टी टू रन इन्होंने तीन ओवर्स में तीन विकेट खोकर के अठारहवें अठारह ओवर्स में बना दिए, जिसमें बोसिस्तो ने और टर्नर ने, बोसिस्तो ने थर्टी थ्री रन करे थे, टर्नर ने चौबीस रन करे थे, बिली स्टैनलेक ने एक विकेट ली थी और कैमरून वेलेंटी ने एक विकेट ली थी। तो ये रहा था पूरे जो इस साल का जो एक मैच यहाँ पर हुआ है इकलौता, और कल जो है वो दूसरा मैच यहाँ पे खेला जाएगा। दोनों टीमों को Playing 11 स्क्वाड में बताया तो दोनों टीमों ने जो स्क्वाड अनाउंस किया है, तो यहाँ पे आपको सीधा सीधा ऊपर सबसे ऊपर नजर आ रहा होगा मिचेल मार्श, टर्नर है, फिर एगार है, तो सारा आपने देखा भाई है। तो मैथ्यू केली को भी स्क्वाड के अंदर अनाउंस किया, ये ध्यान रखना है यहाँ पे उस्मान कादिर को बाहर करते हुए, तो मैथ्यू केली को स्क्वाड के अंदर उन्होंने लाया, और यहाँ से अगर हम देखें मिचेल मार्श को लाया, और यहाँ से अगर हम देखें तो सैम वाइटमैन भी बाहर गए हैं स्क्वाड से। अब जो Playing 11 होगी मेरे हिसाब से वो ये होगी, एक बार आप देख लो Playing 11। विली क्लिंगर ओपन करेंगे, कैमरून बैनक्रॉफ्ट नंबर तीन पे आएंगे, और विकेट कीपिंग है, विकेट कीपर है कैमरून बैनक्रॉफ्ट। मिचेल मार्श यहाँ पे कैप्टन लिख देना, कैप्टन होंगे मिचेल मार्श, तो चौथे नंबर पे मिचेल मार्श आएंगे, फिर आएंगे एश्टन टर्नर, फिर हिल्टन कार्टराइट आएंगे, फिर यहाँ से आ सकते हैं एश्टन एगार, नेथन कूल्टनाइल आ सकते हैं, फिर जाय रिचर्डसन है, एजे टाई है, जेसन बैरनडॉर्फ है। Will Bosisto और मैथ्यू केली स्क्वाड के अंदर अनाउंसड हैं, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैथ्यू केली ये रहे और will Bosisto अगर मैं दिखाऊं तो आपको ये रहे, तो will Bosisto और मैथ्यू केली जो है वो स्क्वाड के अंदर हैं, शायद ही उनको मौका मिलेगा मेरे हिसाब से, क्योंकि सीधा सीधा बोसिस्टो की जगह जो है वो आ जाएंगे मिचेल मार्श टीम के अंदर। तो ये रहने वाली है अ, अ, अगर हम देखें Perth Scorchers की Playing 11। अब Brisbane Heat की टीम में आप देख सकते हो ये जो प्लेयर है ये है मैट रेनशो। अ, एक तरह से, अ, इतना ज़्यादा टी ट्वेंटी का खतरनाक प्लेयर नहीं है, टेस्ट में ठीक ठाक खेलता है, वनडे में भी ठीक ठाक खेलता है, अ, क्वींसलैंड के लिए, और सीधा सीधा ये स्क्वाड के अंदर इनको लेके आया गया है। सैम हेजलेट को स्क्वाड से बाहर किया गया है, सैम हेजलेट इस वाले मैच में आपको नहीं नजर आएंगे, तो या फिर आपको ये ओपन करते हुए नजर आएंगे, या फिर मिडिल ऑर्डर में अगर खेलते हैं तो एलेक्स रॉस को मिडिल ऑर्डर में एलेक्स रॉस को मौका दिया जा सकता है। ये हो सकता है, मैं एक बार Playing 11 बताता हूँ। अ, मैक्स ब्रायंट और लास्ट मैच में सैम हेजलेट ने ओपन किया था, नंबर 4 पे मैकलम बैटिंग करने आए थे, तो अगर वही थ्योरी के साथ जाते हैं तो यहाँ से फिर रेनशो से ओपन करा सकते हैं, मै-, मैक्स ब्रायंट और रेनशो से ओपन करा सकते हैं। नंबर 3 पे फिर लिन आ सकते हैं, फिर नंबर 4 पे आ सकता है मैकलम, फिर जो बर्न्स आएंगे 5 पे, फिर एल रॉस नहीं खेलेंगे, याद रखना, फिर एल रॉस नहीं खेलेंगे। और अगर, अ, ओपन मैकलम करते हैं तो मेरे हिसाब से रेनशो नहीं खेलने चाहिए, फिर एल रॉस खेलने चाहिए। तो ये होगा, अगर ओपन मैकलम करते हैं तो ब्रायंट के साथ तो फिर ये टीम होगी, क्रिस लिन बर्न्स होंगे नंबर 4 पे, एल रॉस 5 पे होंगे, फिर बेन कटिंग होंगे, पियर्सन, पैटिंसन, लालर या डॉगेट में से कोई ये खेल सकता है। ये 13 मैन का स्क्वाड अनाउंस है, 13 के 13 प्लेयर यहाँ पे लिखे हुए हैं। लालर डॉगेट में से कोई ये खेल सकता है। यहाँ से अगर हम देखें मुजीबुर रहमान है, मिचेल स्वेप्सन है, दोनों अच्छे बॉलर हैं, दोनों स्पिनर हैं। और अगर रेनशो खेलते हैं तो फिर, अ, यहाँ से एल रॉस नहीं खेलेंगे और नंबर 4 पे मैकलम हो जाएंगे। तो ये बनेगी Playing 11 कुछ इस तरह से इनकी। अब इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की तरफ मैं आपको लेके चलूँ तो नेथन कूल्टर-नायल यहाँ से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर इनकी बैटिंग भी आती है तो बैटिंग में भी 20-25 रन कर सकते हैं। बहुत अच्छी बैटिंग की फॉर्म में बहुत अच्छी चल रहे हैं, बॉलिंग में चाहे कुछ करे ना करे पर बैटिंग में बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, पर बॉलिंग भी बहुत अच्छी करते हैं, ऐसी बात नहीं है। जेसन बैरेंडॉफ मेरे हिसाब से बहुत अच्छे बॉलर हैं, अ, कहीं ना कहीं पर्थ को जो बचा करके रखा है जेसन बैरेंडॉफ ने बचा कर रखा है, बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं शुरुआत में। अ, शुरुआत में इनसे 4 के 4 ओवर करवाने की कोशिश करती है पर्थ। फिर यहाँ से अगर हम देखें तो क्रिस, अ, लिन है, एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, हर मैच में उन्होंने कहीं ना कहीं कुछ रन करें और बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, अ, खास तौर से बिग बैश में तो हमेशा से बहुत अच्छी फॉर्म में रहते हैं। और बेन कटिंग, तो ये जो 4 प्लेयर हैं मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, आपको उनको टीम में रखना है। अब, अ, जो यहाँ से ग्रैंड लीग के लिए कुछ ऑप्शन हैं, मिचेल मार्श को लोगों को भी नहीं पता है, सिर्फ 1-2% लोगों ने इनको लिया हुआ है कि खेलने वाले हैं ये। रेनशो को भी एक आध परसेंट लोगों ने लिया हुआ है, जो बर्न्स, अ, ज़्यादा लोगों ने नहीं लिया, विली और एजे टाई। तो जो 5 ऐसे प्लेयर हैं, अ, जिसमें से रेनशो को तो मैं नहीं बोलूँगा जो कि मैच चेंज कर सकते हैं, पर बाकी जो 4 प्लेयर हैं वो कहीं ना कहीं अपने दम पे मैच पलट सकते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका अदा कर सकते हैं मैच के अंदर। तो ये रहने वाली है, अ, ग्रैंड लीग के लिए कुछ कैप्टन वाइस कैप्टन की एक लिस्ट। अब चलते हैं Dream11 Team की तरफ और टीम बता देता हूँ मैंने क्या बनाई हुई है। तो 2 मैच इससे पहले होने हैं जो कि होना है श्रीलंका और न्यूजीलैंड का। श्रीलंका न्यूजीलैंड की वीडियो ऊपर आई बटन पे पॉपअप हो रही होगी, ये वाली जरूर देख लेना, मिस मत करना ये वाली वीडियो। और जो दूसरा मैच है बांग्लादेश प्रीमियर लीग का भी मैच है, अगर ट्राई करूंगा, मौका मिला, टाइम मिला तो मैं वीडियो जरूर दूंगा इस वाले मैच की। अ, कोशिश जरूर कर रहा हूँ इस वाले मैच की वीडियो देने की आपको। तो ये वाले भी अगर बन जाती है वीडियो तो ये भी आई बटन पर मैं डाल दूंगा। और यहाँ से अगर हम देखें तो, यहाँ से पर्थ, यहाँ से मेलबर्न स्टार्स और सिडनी थंडर्स वाली वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ, तो ये वाली वीडियो भी आपको देखनी है, सिडनी थंडर्स मेलबर्न स्टार्स वाली, ये भी अपलोड कर दी है। इसमें भी एक आध न्यूज़ बहुत अच्छी है, एक दो प्लेयर बाहर गए हैं, तो यहाँ पर ये वाली वीडियो भी देखना, ये भी पॉपअप आई, आई बटन पे हो रही होगी। अब मैं सीधा लेकर के चलता हूँ, जो कि हम देख रहे हैं Perth Scorchers और Brisbane Heat की टीम क्या मैंने बनाई है, मैं सीधा आपको लेकर चलता हूँ, दिखा देता हूँ। कैमरून बेनक्रॉफ्ट को मैंने लिया है, पियर्सन नीचे आकर के बहुत अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, दोनों नहीं है यहाँ पर। अगर हम देखें सैम वाइटमैन और जॉश इंग्लिश, दोनों को नहीं लेना है, कैमरून बेनक्रॉफ्ट या फिर जिमी पियर्सन ही आपको लेना है। मैंने कैमरून बेनक्रॉफ्ट को लिया, नंबर तीन पर खेलेंगे। जिमी पियर्सन जो है वो कहीं ना कहीं सातवें आठवें नंबर पर खेलने आएंगे, इसलिए बेनक्रॉफ्ट की तरफ मैं गया हूँ उस वाले मैच में। अब जो चार बैट्समैन मैंने लिए हैं वो हैं क्रिस लिन। क्रिस लिन को छोड़ना नहीं बनता, बहुत अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, बहुत अच्छी फॉर्म में है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तीन मैच अभी तक देख सकते हो आप, अच्छी खेल रहे हैं, इसमें डाउट नहीं है कोई। अब यहाँ से मैं नीचे बताऊँ तो क्लिंगर को मैं नहीं ले पाया, दस क्रेडिट है। मैकलम फॉर्म में नहीं है, इनके भी 9.5 क्रेडिट है। हिल्टन कार्टराइट को आप ले सकते हो। एस्टन टर्नर भी बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है, जब जब बैटिंग आई इन्होंने भी रन कर रहे हैं। और जो बर्न्स की तरफ मैं गया हूँ, एक आध ओवर बीच में जो बर्न्स से करवाया जा सकता है। और नीचे से अगर हम देखें तो यहाँ से मैंने लिया हुआ है मैक्स ब्रांट को, तो मैक्स ब्रांट एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। यहाँ से अगर आपको लेना है ब्रेंडन मैकलम, तो हम जा सकते हैं ब्रेंडन मैकलम की तरफ, ऐसी बात नहीं है। 0.5 क्रेडिट बच रहे हैं। यहाँ से जो बर्न्स को छोड़ करके मैकलम भी आप ले सकते हो, ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। कहीं ना कहीं कल के मैच में एक बड़ा इनिंग इनकी तरफ से भी आ सकती है, तो ब्रेंडन मैकलम को ट्राई ज़रूर कर सकते हो। तो बर्न्स की जगह मैकलम ही रख लेते हैं, एक बार ट्राई कर लेते हैं। तो मैकलम के ऊपर रिस्क थोड़ा सा ले लेते हैं इस मैच में। तो मैकलम लेने वाले हैं, तो चार बैट्समैन जो रहने वाले हैं, क्रिस लिन है, मैकलम है, यहाँ से अगर हम देखें तो एस्टन टर्नर है और मैक्स ब्रांड है। तो ये चार बैट्समैन मैंने लिए हुए हैं। चाहो तो आप हिल्टन कार्टराइट ले सकते हो और जो बर्न्स ले सकते हो, इनके खेलने के चांसेस बहुत हाई हैं। और यहाँ से अगर हम देखें हेजलेट नहीं खेलेंगे, स्क्वाड के अंदर नहीं है, मैट रेनशो या एलेक्स रॉस में से Brisbane Heat के लिए कोई एक प्लेयर ज़रूर खेलेगा। अब तीन जो ऑलराउंडर मैंने लिए हुए हैं, अगर यहाँ से देखें तो मिचेल मार्श को मैंने इस वाले मैच में रखा हुआ है, बेन कटिंग को रखा हुआ है और लिया हुआ है एस्टन एगार को। देखो यहाँ से विली बॉलिंग करेंगे, मिचेल मार्श इतनी बॉलिंग नहीं करेंगे, शायद ही बॉलिंग करेंगे मिचेल मार्श। तो लिया मैंने जरूर है उनको अपनी टीम में। एक कैप्टन वाइस कैप्टन का भी ऑप्शन ये है, क्योंकि नंबर चार पे ये खेलने आएंगे और ये प्लेयर है बहुत ज़बरदस्त, बैटिंग में बहुत अच्छी बैटिंग कर सकता है। तो बेन कटिंग है और एस्टन एगार को मैंने लिया, ये भी एक अच्छा ऑप्शन कैप्टन वाइस कैप्टन करेगा। Will Bosisto को भी स्क्वाड के अंदर अनाउंस किया गया है और बाकी जो नीचे से प्रेस्टविज और लबस चाने हैं इनको नहीं लेना है आपको। अब दो जो तीन जो बॉलर मैंने लिए हैं वो है नेथन कूल्टनायर, मुजीबुर रहमान को मैंने लिया हुआ है और जेसन बैरनडॉर्फ को लिया हुआ है। यहाँ से ऑप्शन जो बचेगा वो बचेगा एंड्रू टाई का। जाय रिचर्डसन बहुत अच्छी बॉलिंग कर रही है, एक ऑप्शन बच रहा है। जेम्स पैटिंसन बहुत अच्छा ऑप्शन बच रहा है और नीचे से जो ऑप्शन बच रहा है वो बच रहा है मिचेल स्वेप्सन का। तो ये तीन चार ऑप्शन जो हैं जो आपके पास बचेंगे। नेक्स्ट करके कैप्टन वाइस कैप्टन करते हैं, तो लिन कैप्टन है, वाइस कैप्टन कैमरून बेनक्रॉफ्ट को कर रहा हूँ। सेव एक बार टीम कर लेते हैं, प्रीव्यू में दिखा देता हूँ क्या होने वाला है प्रीव्यू। तो प्रीव्यू में पहले तो कैप्टन ये दोनों हैं, वाइस कैप्टन इस वाले मैच में आप जा सकते हो मिचेल मार्श की तरफ, मैं बोलूँगा यहाँ से बेन कटिंग की तरफ भी जा सकते हो, क्योंकि अपने तीन चार ओवर करते हैं, बैटिंग इनकी आ ही जाती है। एस्टन एगार को भी ट्राई कर सकते हो, लास्ट दो तीन मैच से बहुत अच्छी बॉलिंग भी कर रहे हैं और कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत इनको लास्ट मैच में प्रमोट भी किया गया था, तो एक मौका इनको भी दिया जा सकता है आपकी तरफ से। तो एस्टन टर्नर को भी आप कंसिडर जरूर कर सकते हो अपनी टीम में।
एक माइकल क्लिंगर भी है, कभी भी एक सदावा स्कोर साठ सत्तर रन का वो दे सकते हैं, तो उनकी तरफ भी आप दिमाग लगा सकते हो, उनको भी अपनी टीम में रख सकते हो। तो इतना था इस वीडियो में, होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक का बटन दबा देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।